शेमा दूमरेमेडी इसमें आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे चिया की बीज के बारे में चिया का बीज क्या होता है इसके क्या फाइदे होते हैं और इसे क्या सौधानी आपको बरते हैं चिया के बीच तुलसी की प्रजादी के बहुत ही छोटे किसम के बीज होता है यह शरीर को सुस्त बनाए रखने में बहुत फायदे मंद होता है चिया के बीजों में कई असदियों गुणभी होता है जो शरीर में मौटियबलास्म परणाली को संतुलित करती है भूप को शांद करती है और पानी की मात्रा को बनाए रखती है शर्वी या वसा कम करने में भी ये लाबकारी सुद्ध होता है चिया के बीजों में प्रोटीन, फाइबर, ओमेगा 3 फैटी एसिट्स, एंटी ऑक्सिडेंस, कैलसियम, मैगनेसियम, मैगनीज वो अन्य पोशक्तत्व भरपूर मात्रा में पाये जाते है जो शरीर को पोश्टतों देते ही हैं, साथ ही कई तरह की बिमारियों से भी ये बचाते है ये शरीर के विसेले पदारतों को दून करने और खोन में शक्कर गास्तर को संतुलित करने में सहायक होता है अब हम आते हूं उसके फायदे के उपर, कि हमें चिया के बीच के क्या-क्या फायदे है वो चिया के बीच के उसधियों जो गुनेवा आपको बदाता हूं, ये सूजन को कम करता है चिया के बीचों के निमीद सेवन से सूजन की परिशानी दूर होती है एक ग्लास पानी में एक चम्मच चिया के बीज आदे गंटे तक भीगा लेजिए आदे गंटे के बाद बीजो वाला पानी गाड़े गोल में बदल जाएगा इस गोल को पीने से पाचन पढ़ाली बहुत ही अच्छी होती है इससे फाइवर की उच्छ मातरा मिलती है फिर यह मोटापा को घटाती है वोजन कम करने या मोटापा घटाने के लिए चिया यानि तुलसी परचाती के बीच बहुत ही लाबदायब होते हैं क्योंकि यह भूख शांत करता है चिया बीजों को भोजन के रूप में इस्तमाल करने से भूख कम लगती है यह बीच पानी को अवसुसीत करने की छमता रखते हैं जिस कारण यह एक जल्ल पदारत में बदल जाता है और मोटापा कम करने में मददगार बता है चिया बीच कैलेरी को कम मात्रा के साथ सबी पोशक ततू की कमी को दूर कर देता है फिर यह कलेस्ट्रोल को नेंद्रित करता है चिया के बीजों में ओमेगा-3 वाइल के गुन पाए जाता है जो हिर्दय और कलेस्ट्रोल की समस्याओं को दूर करने में मदिद करता है चिया के बीजों में उमेराथी वाइल होता है जो कलेस्ट्रोल को शरीर से बाहर निकलता है फिर ये हिर्दय रोग तेता कैंसर में बचाओ करता है चिया के बीजों में एंटी ओक्सिजिन्स प्रियाप्त मात्रा में होता है जो शरीर से free radicals को बाहर निकलता है free radicals का संबंद हिर्दय यानि दिल के रोग और cancer से होता है ये बीच triglyceride के स्तर को कम करते हुए फिर्दय को स्वस्त रखने में बहुत ही लाबकारी से दोटा है पर ये तंत्रिका तंत्र को मजबूत करता है बनस्पती के आधार पर चिया के बीच protein वो आवश्यक अन्यकोसक तत्यों का मुक्त स्रोड़त है जिसके सेवन से मानस्पेशियां, मस्तिष कोशिक आएं और तंत्रिका तंत्र को मजबूत होता है चिया के बीचों का सेवन करने से अल्जाइमर जैसे रोग से छुटकरा मिलता है ये तापमान को इस्तिर रखता है चीया के बीजों को रोजारा खाने से प्रयाप्त पोसन मिलता है साथ ही शरी का तापमान भी इस्थिर रहता है इसमें आईरन, ओमेगा 3, फैटी एसिप्स, पोटेसियम, मैगनेसियम वो अन्न गुन होते हैं इन गुनों से व्यक्ति को अंदरुनी ताकत को बनाये रखने और सुधारने मदद मीदती है फिर ये दात और हड्यों को मजबूत करता है चीया के बीजों का सेवन करने से 18-फिस भी कैलसिम जो कमियों पूरी होती है जो दात और हड्डियों को मजबूत दुनाने में मदद करता है इसलिए इन बीजों को रोजाना अपने भोजन में शामिल करना चाहिए अभी अगर हर चीज का प्रॉफिट होता है तो हर चीज का नुकसान भी होता है तो जो साइड एफेक्ट्स हैं या जो दुष्ट प्रभाव है वह मैं आपको बता देता हूं कुछ रिसरच के अनुसाँ चीज के बीज में अलफा-लिपॉनियलिक एसीड होता है जिससे अत्यदिक सेवन से प्रोस्टेट डर के करने से ट्राइग्लेस्ड्स का स्थर है वह बढ़ता है जो रख्तचाप और बिमारियों का कारण बनता है श कि इस यूद पर धियो के यह अग्यद्ध करते हैं तो से पर इलर्ची उगी साहसले में दिक्कत होगी खुजली होगा, दस्त होगा, उल्टी होगा, सूजन होगा, इस तरह की समस्य आया सकती है तो धन्यवाद आप हमारे चैनल के सबस्ट्राइब करें और अपनी कमेंट कीजिए धन्यवाद